अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तुलबा, welcome to active learners point. हम कर रहे थे EVS- 1 का practice set class 5th के लिए, इसका पार्ट 2 है ये। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो वो भी देख लीजिए, चैनल पर मौजूद है। तो हमने पार्ट 1 में क्वेश्चन नंबर 10 तक क्वेश्चंस को सॉल्व किया था और अब हम आगे के जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11 वहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो फटाफट वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के ऑल बटन को भी दबा दीजिए। और आपसे एक छोटी सी हम्बल रिक्वेस्ट है कि वीडियो पूरी देखिए, प्लीज़ स्किप मत कीजिए, फॉरवर्ड करके आगे ना दौड़ाए। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Question number 11, name the following living organisms things. Living organisms है animals, plant, micro organisms etcetera. Second है any two planets, Earth, Mars. Third है नेचर साइकिल, तो वो है water. Fourth animals which eats plants, तो ऐसे एनिमल्स जो प्लांट्स खाते हैं, goat, cow, buffalo, deer etcetera. यहाँ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, कोरिलेशन बिटवीन। देखिए डियर्स क्या खाते हैं, प्लांट्स, डियर्स प्लांट्स, तो टाइगर्स क्या क्या है खाते हैं, एनिमल्स मीट, एनिमल्स का गोश्त खाते हैं, तो एनिमल्स मीट। सेकंड है polar bear, polar bear polar region में रहते हैं और एलिफेंट्स रहते हैं हॉट क्लाइमेट में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 13 था मेक अ फूड चेन। इसमें आपको दिया हुआ है frog, kite, worm, snake, grass. तो फर्स्ट आएगा ग्रास, ग्रास को खाता है अर्थवॉर्म या वॉर्म, उसके बाद उसको खाता है फ्रॉग, उसको खाता है स्नेक और स्नेक को काइट। इस तरह की इसकी फूड चेन बनेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 14, draw a neat well labelled diagram of water cycle.
Wrong.
आपको वाटर साइकिल की डायग्राम बनाना है और ये जो आपको दिया हुआ है रेनफॉल, इरप्शन, मेंशन, कंडेंसेशन, ये सब आपको लिखना है, उसमें लेबल करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 15, observe the figure and answer the following question. यहाँ पर ये फिगर आपको दी हुई है, यहाँ पर बताया गया है वाटर है 2/3 और लैंड है 1/3। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है 1/3 is what is 2/3 of अर्थ, अर्थ का टू थर्ड क्या है? तो अर्थ का टू थर्ड वाटर है। How much is water present on earth? Earth पे कितना वाटर प्रेजेंट है? तो वो है टू थर्ड, ठीक है। और वन थर्ड है लैंड, यहाँ पर आप लैंड लिख लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 16, answer in one word. तो एक वर्ड में आपको आंसर करना है। What cause day and night? The rotation of earth cause day and night. तो आप सिर्फ यहाँ पर द रोटेशन ऑफ अर्थ इतना भी लिख सकते हैं। सेकेंड है the period from one new moon to the next is, is called what? A lunar month. इसका आंसर है ल्यूनर मंथ। थर्ड है what is Lethe month called? इसका भी आंसर है द ल्यूनर मंथ। फोर्थ है how is the earth crust? The earth crust is hard. तो आप लिख सकते हो हार्ड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, ट्रू और false? Environmental balance is mentioned for only one. False. ये क्या है? False. Environmental balance is mentioned for only one year. Second है there are innumerable types of living things on earth. ये है ट्रू। थर्ड है environment consist of living and non living organism things. तो ये है ट्रू। उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18, डिफाइन ग्रेविटी। ग्रेविटी को डिफाइन करना है। All heavenly bodies exert a force of attraction or a pull on one another. This force is called the force of gravity. Second है condensation. The process of vapor turning into water on cooling. Question number 19 है make a list of the landforms you see in your surrounding. तो आंसर है mountain, pass, valley, hill, hill, hillock, plain, seashore, river, island, plateau. उसके बाद है Last question, question number 12, write any two slogans about maintaining environmental balance. तो बहुत सारे स्लोगन्स हैं मगर हम ये दो लिख सकते हैं। फर्स्ट है save environment save life, second save the nature to save future. तो आप बहुत सारे लिख सकते हो, मैंने ये दो लिखे हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी फ़ायदा उठा सके। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो पूरी देखिए। हम मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए कीप लर्निंग, कीप वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।